इसरों ने 21 अगस्त को चंद्रियान 2 को चांद की दूसरी कक्षा में सफलता पूर्वक प्रवेश कराया था आसे दू दिन बाद यानि 28 अगस्त को चंद्रियान 2 चांद की दीसरी कक्षा में प्रवेश करेगा जिसके चलते अगले 48 घंटे चंद्रियान टू के लिए एहम है दुनिया भर में मौजूद इसरों के 19 सेंटर्स इस पर नज़र रख रही है मोधी सरकार के दूसरे कारेकाल में सरकारी भागों की सपाई यानि प्रस्टचार और अन्य मामलों के आरोपी अपसरों को निकालने का सिंसला जारी है एसी कड़ी में CBIC के 20 से ज्यादा सीनियर अधिकारियों को जबरन रिटायर कर दिया गया है जबरन रिटायर किये जाने वाले सभी अधिकारी सुप्रेंटेंडेट और एयो रैंक के थे अधिकारियों को फंडामेंटल रूल 56J के तहट रिटायर किया गया है फ्रांस में हो रहे G7 शिकर समेलन में आज भारत के लिए बेहत एहम दिन है शिकर समेलन से अलग पिये मोधी और अमेरिकी राज़शुपती डुनाल ट्रम के बीच दुपक्षिवारता होगी कश्मीर में आर्टिकल 370 खत्म होने के बाद पहली बार ट्रम्प और मोधी के बीच दुपक्षिवारत चीत होगी इसे पहले प्रधान मंतरी नरिंद्र मोधी G7 समिट में हिस्सा लेने के लिए कल फ्रांस पहुंचे तीन देशों की यात्रा पर पियम का ये अंतिर पड़ाव है रविवार शाम प्रधान मंतरी के बाहा पहुचने पर कई देशों के प्रमुकों ने उनका जोड़ार स्वागत किया पूर्व प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग से स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रूप की सुरक्ष वापस ले ली गई है ग्रेमन पुराले ने कहा कि बड़तवान सुरक्षा कवर की समिक्षा की गई ये सुरक्षा एजंसिया संभावित खत्रे को लेकर की जाती है SPG सुरक्षा अटाये जाने के बाद मनमोहन सिंग को जेट प्लस की सुरक्षा दी जाएगी IAS अबसर जी करन के स्थीपे के बहाने कॉंग्रस महा सच्चे प्रियंका गांधी वाड़रा ने मोधी सरकार पनिशाना साथा प्रियंका गांधी ने एक दौर के पॉपुलर पॉलिश कवी और लेकक मिवाश की लाइन को दौराते हुए कहा कि एक कमरे में जब लोग सर्व समती से चुपी की साज़श को बनाये रखते हैं तो वहाँ सच्चाई का एक शब्द पिस्तॉल की गोली की तरह लगता है जी कननन ने अभी हाली में कश्मीर मसले पर अपना स्थीपा दे दिया था मॉब लिचिंग को लेकर AIM IAM चीप असदुद दिन ओवेसी ने मोधी सरकार पर निशाना सादा है केंदरी ग्रह मंतरी अमिशाह को टैक करते हुए OVC ने ट्विट किया है उन्होंने कहा है कि कानून में सुधार से ही मॉब लीचिंग रूप सकती है हरियरा विधान समद चुनाव को लेकर BGP ने पूरी ताकत जोग दी है BGP अदिक्षमिच चाहर रक्षा मंतरी राजना सिंग के बाद अब पीए मोधी की रैली की तैयारियां की जा रही है सिमनों हलाल की तरव से निकाली जा रही जन आशिरवाद यात्रा का आठ सितंबर को रौत तक में समापन होगा जिसमें पीए मोधी भाषन देकर पाथी कारिकरताओं का उत्साह बढ़ाएंगे तमिलाडू में बाबसा है भीम राव अमेटकर की मूर्ती तोड़े जाने के बाद बबाल थमने का नाम नहीं ने रहा है सोमबार को कोईबंटूर बस अड़े पर एक तमिल समुहू की तरफ से पत्राव के जाने की खबर है सोमबार को इस पत्तरबाजी में दोबसों के शीशे तूट गए पत्राव के दौरान किसे के हताहत होने की खबर नहीं है